है दोस्तों मैं असलम सेकर और आप देख रहें गूगुल गूगुल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो दोस्तों आज का टापिक है कि रिलाइंज हो कि 44 Mbps कैसा आप स्पीड पास सकते हैं और उसके लिए मेरे पास एक ट्रिक है आसान सा सिर्फ आपको सेटिंग्स म कौन सा ट्रिक है और उसको कैसा हम इडिट करके उसको इस्तरमाल कर सकते हैं तो देखें लिए आपका जियो का इंटरनेट स्लो हो चुका होगा और इसलिए मैं ऐसा एक ट्रिक लाया हूं आपका 44 Mbps तक आपका जियो इंटरनेट का स्पीड वर्क करेगा मैं सिंपली इसके उपर क्लिक करता हूं और इसके उपर क्लिक करता हूं दोस्तों अभी आप देख सकते हो थेस्टिंग पिंख के करा आया दीए अलगगा अभीदर साथ आट नव बारा तेरा फोर्टीन फिप्टीन फिर्टीन फिक्टीन इंविपस तक आपका स्पीड मिल रहा है यह भी कुछ पम नहीं ऐसा नहीं भाय अभी आपका देख सकते हो इधर upload का speed 3 to 3 to 3 to maximum 3 to mbps चल रहा है तो मैं आपको एक simply सा settings में जाए दोस्तों settings में जाने के बाद आपको mobile network से चूज करना पड़ेगा आप access point names चूज कीजिए उसके बाद internet geonet है ना उस पर क्लिक कीजिए और नीचे लिखिए बेरर के उपर क्लिक करके आप इधर ELTE उसके उपर था तो आपको इधर unspecified में क्लिक कीजिए और इसके बाद आपको save कीजिए simply दुबारा में इससे आपको इधर से दिखा दूँगा तो दोस्तों मैं again test again के उपर में क्लिक किया हूं टेस्टिंग पिंग आ रहा है दोस्तों अभी आप इधर देख सकते हो दिखिए 15 चुविस 40 43 42 42 mbps या 44 44 mbps तका इधर फाइनली ले चुके हैं दोस्तों इसका मानना है कि यह ट्रिक वर्क कर रहा है दोस्तों अभी के अभी आपका सेटिंग्स चेंज कीजिए और इसका इस्तेमाल और फाइदा उटाई दोस्तों अभी आप इधर देख सकते हो कि पाच अप्लोडिंग स्पीड भी बढ़ चुका है तो दोस्तों थेंक यू आपको इस वीडियो जरूर पसंद आया होगा आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ही किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए फिर मिलेंगे नेक्स टूडियो में थेंक यू अभी देखिए आपका यू झाल